भारत चीन झड़प में देश ने जिन वीर सपूतों की कुर्बानी देखी है, उसे भुला पाना आसान नहीं है। आखिर आसान हो भी तो कैसे? इसमें कहीं ना कहीं दोष हमारा और आपका ही तो है। हम जब दुकान से एक चीनी माल खरीदते हैं तो सीधे तौर पर उन रुपयों को चाइना के हाथ में थमाते हैं और चाइना उन्हीं पैसों से हमारे सैनिकों के छाती को चीरने वाली गोलियाँ खरीदता है। जब सैनिक चाइना के गलत इरादों से बॉर्डर पर लड़ रहे हैं तो क्या एक नागरिक होने के नाते हम अपने जेब की ताकत नहीं दिखा सकते? इन्हीं सब तथ्यों के साथ चीन के बहिष्कार की आवाज़ को और बुलंद करने को लेकर हिंदू जन जागृति समिति ने एक अभियान शुरू किया है। आइए सुनते हैं क्या है वह अभियान।
नमस्कार। भारत और चीन के सीमा पर तनाव है, युद्ध की छाया है। चीन का सैन्य भारत पर आक्रमण कर रहा है, सैनिकों पर आक्रमण कर रहा है, जिस शस्त्रों से वो आक्रमण कर रहा है उसका फंडिंग भारत से ही हो रहा है। हम जो चीन से जो वस्तुएं खरीदते हैं, वास्तव में मोबाइल हो, इलेक्ट्रॉनिक गुड्स हो या हमारे वाहनों के, हमारे यंत्रों के स्पेयर पार्ट्स हो, ये सारे चीन से आते हैं। तो हमें ये जो व्यापार है वो 90 बिलियन डॉलर तक चला गया है और इसके कारण भारत की अपरिमित आर्थिक क्षति हो रही है। हमारे राजनेताओं पर कहीं ना कहीं चीन से व्यापार नीति बदलने के दृष्टिकोण से दबाव डालने की आवश्यकता है और इसीलिए हम सनातन संस्था हो और हिंदू जनजागृति समिति के तरफ से आप सभी को आह्वान करते हैं कि भारत के 100 शहरों से कल एक ही समय एक ही ध्येय को लेकर हम एक राष्ट्रीय अभियान चलाए जो चीनी वस्तुओं का बहिष्कार करने वाला हो। कल गुरुवार है, 18 जून है, शाम साढ़े चार से साढ़े छः के बीच में हम चाहते हैं कि 100 शहरों से जो है चीनी वस्तुओं का संपूर्ण बहिष्कार करने की प्रतीकात्मक कृति हो। इसीलिए hashtag Chinese products in dustbin, यह हैशटैग पर हमें आपके प्ले कार्ड्स, आपके वीडियो क्लिप्स और आपके संदेश की आवश्यकता है। आप इस काल में यदि ट्विटर ट्रेंड में आप चाइनीज़ प्रोडक्ट जो आपके पास अवेलेबल है वो डस्टबिन में डालने की प्रतीकात्मक कृति करते हैं तो वो हमारे लिए महत्वपूर्ण है। लोकमान्य तिलक जी ने आह्वान किया था स्वतंत्रता के काल में कि आप विदेशी वस्त्रों की होली करो। आज के परिप्रेक्ष्य में इसी प्रकार की कृति हम सबको अपेक्षित है।
ऐसे अन्य अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहें Swatva Samachar.